हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है जी आपका Civilstap Teaching Exam के ऊपर स्वागत है जी। हाँ जी, और आज के हमारे क्वेश्चंस कुछ मिक्स रहने वाले हैं। पहले हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। हाँ जी, तो शुरू किया जाए आज का सेशन जो है। कुछ अगर साथी साथ जुड़ जाएं तो इन विच ईयर। हाँ जी, चलो आज का सेशन शुरू करते हैं दोस्तों। हमारा पहला क्वेश्चन है, in which year Shivaji was crowned as the Chhatrapati. किस वर्ष में शिवाजी को छत्रपति के रूप में ताज पहनाया गया था? हाँ जी, रीना कपूर जी कह रहे हैं ए 1608 के अंदर। कृतिश चौधरी जी कह रहे हैं गुड इवनिंग जी। हेनरी जी कह रहे हैं सी। निशु भारद्वाज, हाँ जी, in which year Shivaji was crowned as Chhatrapati. Answer क्या है जी हमारा? पूना के रायगढ़ किले के अंदर। आंसर क्या है? सी 1674 के अंदर। Suman Soni ji very good evening. Answer क्या है? सी 1674, 1674 के अंदर। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which of the following philosophies was preached by Adi Shankara. Adi Shankar द्वारा निम्नलिखित में से किस दर्शन का प्रचार किया गया था? हाँ जी, राजा योगा, सांख्य योगा, अद्वैता या द्वैता, ड्यूलिज्म जिसे बोलते हैं द्वैता। आदि शंकरा ने किस फिलॉसफी का, किस दर्शन का जो है प्रचार किया था? हाँ जी, आंसर क्या है जी? C Advaita. C is the right answer, Advaita. Sugandha Guleria ji कह रहे हैं सी, बिल्कुल। आगे चले, next, at which of the following places were the third Sangam literary assemblies held. अब तमिल पोएट्स की जो गैदरिंग्स थी, तमिल पोएट्स की गैदरिंग्स को कहा जाता था Sangam. Gathering of Tamil poets जो नंबर के अंदर तीन हुई हैं, तीन गैदरिंग्स इनकी हुई हैं, तीन बार ये अलग अलग जगह इकट्ठे हुए हैं, जिसमें तमिल लिटरेचर के ऊपर बहुत काम हुआ है। तीन गैदरिंग्स हुई हैं, ठीक है जी। इसके अंदर वो थर्ड जिनको संगम कहा जाता था, गैदरिंग्स को तमिल पोएट्स के ग्रेटेस्ट जो लिटरेचर के लोग थे, तमिल साहित्य के साथ जुड़े हुए। और तीसरा जो संगम है, ये थर्ड गैदरिंग को बोल रहे हैं कि किस जगह पर जो है वो हुई थी, थंजावुर, कांचीपुरम, मदुरई या वांजी। आंसर क्या है जी हमारे पास? सी मदुरई। मदुरई, मदुरई कौन सी रिवर के किनारे पर है? वैगई।
वैगई रिवर के किनारे पर है मदुरई। मदुरई को और क्या कहा जाता है? City of festivals, city of festivals. Vaigai river के किनारे पर है मदुरई शहर और also known as city of festivals. आगे चलें, next, who among the following national leaders did not opt to defend the case dealing with the trail of the soldiers of Indian National Army in 1945? हाँ जी बिल्कुल सचिन मेरे भाई, कई सारे टेंपल हैं जिनमें से मीनाक्षी टेंपल जो है वो ज्यादा मशहूर है, और भी कई सारे हैं पूरे साउथ के अंदर ही बहुत ज्यादा है, और उनका आर्किटेक्चर जो है वो बहुत देखने लायक है, आर्किटेक्चर बहुत शानदार है। ठीक है, निम्नलिखित राष्ट्रीय नेताओं में से किसने 1945 में इंडियन नेशनल आर्मी के सैनिकों का जो है केस से निपटने वाले मामले का बचाव करने का विकल्प नहीं चुना? हाँ जी, तेज बहादुर सप्रू, बुल्ला भाई देसाई, सी राजा गोपालचारी, जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। हाँ जी, did not opt to defend the case dealing with the trial of the soldier, जो रेड फोर्ट के अंदर ट्रायल हुआ था। ठीक है जी, रेड फोर्ट के अंदर तीन बड़े इनके ऑफिसर थे, ठीक है, जी एस ढिल्लों, प्रेम सहगल और शाहनवाज खान। आंसर क्या है जी? सी, सी राजा गोपालचारी। सी किसी ने भी नहीं आंसर दिया, राजा गोपालचारी, सी राजा गोपालचारी, सी आंसर है, C Rajagopalachari is the right answer. ठीक है, इन्होंने केस लड़ने से मना कर दिया था। आगे चलें, नेक्स्ट, इन मिडीवल इंडिया, मध्यकालीन भारत में Mahamandaleshwara was a term often used for. मध्यकालीन भारत में महामंडलेश्वर एक शब्द था जिसका उपयोग अक्सर किसके लिए किया जाता था? महामंडलेश्वर क्या उन सामंतों के लिए किया जाता था जो पावर और वेल्थ को गेन कर लेते थे अपने जो राजे महाराजाओं को मारकर, ओवर पावर करके? सामंत वो जिम्मेदार लोग थे जिनके पास कुछ जमीनें और कुछ पावर होती थी, ठीक है, और वो कई बार टाइम के साथ अपने लॉर्ड जो उनके लॉर्ड होते थे उनको ओवरथ्रो करके आप गद्दी पर बैठ जाते थे। क्या महामंडलेश्वर उनके लिए यूज किया जाता था या उन राजाओं के लिए, ठीक है, जो ओवरसीज एक्सपीडिशन बाहर हमला वगैरह करने जाते थे उनके लिए, या उन पुजारियों के लिए जो अश्वमेधा सेक्रीफाइस यज्ञ जो है वो परफॉर्म करते थे उनके लिए, या टेम्पल्स के पैटर्न्स के लिए, जिसमें कई सारे देवी देवताओं की मूर्तियां लगी होती थी। ठीक है, कैसे पैटर्न ऑफ टेम्पल्स मंदिरों के लिए के लिए यूज किया जाता था महामंडलेश्वरा शब्द जो है। हाँ जी, आंसर क्या है जी इसका? ए, सामंतों के लिए। ठीक है, महामंडलेश्वरा, उन्हें फिर उन सामंतों को महामंडलेश्वर कहा जाने लगा। ए, उन सामंतों के लिए जो टाइम के साथ पावर और पैसा गेन कर लेते थे अपने लॉर्ड्स को ओवरथ्रो कर कर। ठीक है जी, हाँ बिल्कुल, वो देखो दोबारा जो क्वेश्चंस हैं कुछ आगे पीछे हो जाते हैं। ठीक है, आगे चले। Next, the main objective of the Prarthana Samaj was, Prarthana Samaj का मुख्य उद्देश्य क्या था? प्रार्थना समाज का मुख्य उद्देश्य क्या था? हिंदू कम्युनिटी को स्पिरिचुअली जो है प्योरीफाई करना वेस्टर्न पोल्यूशन से, ठीक है जी, या सोशल जस्टिस ऑब्टेन करना ऑप्रेस्ड क्लासेस के लिए, या गुरुकुल एजुकेशन सिस्टम को रिवाइव करना, या स्वतंत्रता बिल्कुल फ्री इंडिया एस्टेब्लिश करना। हाँ जी, प्रार्थना समाज, हाँ जी, प्रार्थना समाज का मेन ऑब्जेक्टिव या उद्देश्य क्या था? आंसर क्या है? B, securing social justice for the oppressed classes. समाज के अंदर जिनका शोषण हो रहा है उनके शोषण के अगेंस्ट उनके लिए सामाजिक न्याय की व्यवस्था करना, सोशल जस्टिस जो है उसको सिक्योर करना ताकि उनका शोषण जो है वो ना हो सके। B is the right answer, B is the right answer. ठीक है, आगे चलें। Next, the inscriptions of Cholas mention various kind of taxes. Which of these is the most frequently mentioned tax in these inscriptions? जो चोलास के शिलालेख है उनमें विभिन्न प्रकार के करों का उल्लेख है। इन शिलालेखों में इनमें से कौन सा कर सबसे अधिक बार उल्लेखित है? हाँ जी, रुमोलना, वेट्टी, सरनाम या लदामोल। चोलास के इंस्क्रिप्शन में बार बार कौन से टैक्स टैक्स का जो है टैक्स का जिक्र मिलता है, कर का शिलालेखों में? रुमोलना, वेट्टी, सरनाम या लदामोल।
आंसर क्या है जी इसका? बी, वेटी, वेती जिसे बोलते हैं। B is the right answer. Next, during the Mughal period of Indian history the term parwana refer to. भारतीय इतिहास के मुगल काल के दौरान परवाना शब्द का उल्लेख, ठीक है, परवाना शब्द मुगल काल के दौरान जो है टर्म परवाना किस चीज के लिए जो है यूज किया जाता था? शब्द परवाना क्या ये किसी राजे के ऑर्डर के लिए यूज किया जाता था या प्रोविंशियल कोर्ट्स की जो प्रोसीडिंग्स होती थी अदालतों की उसके लिए, या जो कोई हायर अथॉरिटीज कोई ऑर्डर इशू करती थी उसके लिए, या रॉयल फैमिली कोई ऑर्डर इशू करती थी शाही घराना उसके लिए शब्द यूज होता था परवाना मुगल काल के दौरान। हाँ जी, मुगल काल के दौरान। आंसर क्या है जी? C, orders issued by higher authorities, orders issued by higher authorities. C, C is the right answer. ठीक है जी, सी जो है इसका सही सही जवाब है, परवाना। Next, individual satyagraha was called by Gandhi ji in reaction to. Gandhi ji द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह किसकी प्रतिक्रिया के रूप में बुलाया गया था? क्रिप्स मिशन की, साइमन कमीशन की, अगस्त ऑफर की या वेवल प्लान की? किसके रिएक्शन के रूप में एम के गांधी ने जो है इंडिविजुअल सत्याग्रह बुलाया था? और पहले इंडिविजुअल सत्याग्रही कौन थे? फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे। और दूसरे कौन कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। विनोबा भावे, जे एल नेहरू। हाँ जी, आंसर क्या है? सी, अगस्त ऑफर। कैसे हो जाएगा? ये जो इंडिविजुअल सत्याग्रह ये हुआ 1940 में, क्रिप्स मिशन आया 1942 के अंदर, अगस्त ऑफर था 1940 में, साइमन कमीशन 1928 में और वेवल प्लान था 1945 में।
ठीक है जी। दूसरी वर्ल्ड वॉर के अंदर जब ब्रिटिशर्स ने बिना इंडियंस के पूछे उनको वर्ल्ड वॉर के अंदर शामिल कर लिया, पार्टिसिपेशन को मंजूरी दे दी कि इंडियंस हमारी तरफ से लड़ेंगे, ठीक है जी। उसके काउंटर में जब इंडियन नेशनल कांग्रेस ने रिजाइन किया अपनी मिनिस्ट्री से, जब उन्होंने पहली बार गवर्नमेंट बनाई थी 11 प्रोविंसेस के अंदर, उसके बाद, ठीक है जी, उन्होंने एक काउंटर ऑफर दिया कि हम आपके कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, आपके लिए, ठीक है जी, काम करेंगे, आपको डोमिनियन स्टेटस भी देंगे, ठीक है, without any outside interference constitution बनाने में भी मदद करेंगे, और भी कुछ चीजें ऑफर की जिसको अगस्त ऑफर के नाम से जाना जाता है, ठीक है जी। उसके रिएक्शन के अंदर, ठीक है जी, एम के गांधी ने इंडिविजुअल सत्याग्रह जो है वो शुरू किया। आगे चलें, next, Whitley commission established in British India was mandated to report on. British Bharat में स्थापित विटली आयोग किस चीज को रिपोर्ट करने के लिए बनाया गया था? Whitley commission trade and commerce को, पुलिस एंड मिलिट्री रिफॉर्म्स को, ठीक है जी, मतलब अठारह के विद्रोह के बाद, या ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर फाइनेंशियल रिफॉर्म्स को लेकर, या लेबर की कंडीशंस को सुधारने के लिए, एग्जिस्टिंग लेबर्स की कंडीशंस को सुधारने के लिए विटले commission जो है। हाँ जी, निशु जी कह रहे हैं डी। आंसर क्या है जी? डी, बिल्कुल D is the right answer. Nishu का आंसर बिल्कुल सही है डी। कृतिश का आंसर भी सही है डी। लेबर की कंडीशंस को सुधारने के लिए और रिकमेंडेशन देने के लिए मजदूरों के लिए एक commission क्रिएट किया था, Whitley commission. Whitley commission is the right answer. आगे चलें, next, the well known Brihadeeswara temple is famous for house paintings of Hindu deities and dedicated to Shiva, which was built by. प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर हिंदू देवताओं के चित्रों के लिए प्रसिद्ध है और शिव को समर्पित है, जिसे किसके द्वारा जो है बनाया गया था? पल्लवाज ने बनाया था, पांड्याज ने बनाया था, विजयनगरा किंगडम ने बनाया था, या चोलाज ने बनाया था? ठीक है, आजकल चोलाज का बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर है, जब से प्राइम मिनिस्टर ने इनका वो संगोल यूज किया है नई पार्लियामेंट के अंदर, सो आने वाले एग्जाम्स के अंदर चोलाज के से कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो है एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। हाँ D, Cholas is the right answer. ठीक है जी, Cholas is the right answer. आगे चलें, नेक्स्ट, मध्यमाका एंड योगाकारा। मध्यमाका और योगाकार किससे संबंधित दार्शनिक परंपराएं हैं? Madhyamaka and Yogacara are philosophical traditions related to yoga, Vedanta, Tantra या बुद्धिज्म। योगा, वेदांता, तंत्रा या बुद्धिज्म। हाँ जी, क्या आंसर आएगा जी इसका? आंसर क्या है? D, Buddhism. D is the right answer, Buddhism. D is the right answer, Buddhism. Buddhism के फिलोसफिकल ट्रेडिशंस हैं। चलो आगे चलें, next, which of these features is found absent from the Mauryan empire? इनमें से कौन सी विशेषता मौर्य साम्राज्य से अनुपस्थित पाई जाती है? क्या मौर्य जो थे वो प्रोविंशियल गवर्नर्स को, ठीक है, appointment of provincial governors based on meritocracy, merit के आधार पर अपॉइंट करते थे। दूसरा, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन की प्रेजेंस। तीसरा, म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन। चौथा, committees that looked after the manufacturer of goods. तो इनमें से कौन सी जो विशेषता है, करेक्टरिस्टिक है, फीचर है, वो मौर्यन एम्पायर का नहीं था, वो मौर्यन एम्पायर का नहीं था। हाँ जी, appointment of provincial governors purely based on merit, meritocracy, village administration, municipal administration that looked after manufacturer of goods. Answer क्या है जी इसका? ए। ठीक है जी, जो प्रोविंशियल गवर्नर्स की अपॉइंटमेंट है वो प्योरली मेरिटोक्रेसी के ऊपर बेस्ड नहीं थी। मेरिटोक्रेसी का मतलब क्या है कि लोगों के अंदर से काबिल बंदे को चुन के आगे लेके आना, वैसा नहीं था मौर्यंस के अंदर। ठीक है जी, हेरिडिटरी था। ठीक है, हेरिडिटरी थी वो चीज, मेरिटोक्रेसी के ऊपर बेस्ड नहीं थी। हाँ जी बिल्कुल साहिल चौधरी मेरे भाई, ए जो है वो सही जवाब है, A is the right answer. ठीक है, आगे चलें, next, royal title of Devaputra and Hindu Suratana, Surat Suratrana, Devputra और हिंदू सुराराना की शाही उपाधि इनमें से किस शासक या राज्य से जुड़ी है? कुषाण और Vijayanagara, Magadha and Samudragupta, Shaka and Cholas, Vakataka and Cheras. हाँ जी, देवापुत्रा एंड हिंदू सुररत्ना, सुरातराना, सुराराना भी जिसे बोलते हैं। हाँ जी, आंसर क्या है जी इसका? ए, कुषाण और विजयनगर के अंदर, कुषाण एम्पायर और विजयनगरा के अंदर जो है, ठीक है जी, रॉयल टाइटल दिया जाता था देवपुत्रा का और हिंदू सुराराना का, शाही उपाधि। ठीक है जी, आगे चलें। Next, consider the following statement regarding Nath Panthis. नाथ पंथियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। They opposed the idea of renunciation of the world. दूसरा, they become particularly popular among low caste. तीसरा, to them the path to salvation lay in the meditation on the formless ultimate reality. So Nath Panthis के बारे में तीन स्टेटमेंट्स है। पहली कि जो नाथ पंथीज थे वो आइडिया ऑफ रिनाउंसिएशन जो है दुनिया के अंदर, जो आइडिया ऑफ रिनाउंसिएशन है भटकना, सत्य की खोज में भटकने के आइडिया को रिजेक्ट करते थे। दूसरा, जो पर्टिकुलरली नाथ पंथीज थे वो लो कास्ट के अमंग ज्यादा पॉपुलर थे। ठीक है। तीसरा कि नाथ पंथीज के अकॉर्डिंग जो मोक्ष का या मुक्ति का रास्ता है, जो है रास्ता है वो, ठीक है जी, मेडिटेशन है, और मेडिटेशन करते हुए अल्टीमेट रियलिटी है जो फॉर्मलेस गॉड, यानी जिसका ना कोई आकार है, ठीक है जी, उस फॉर्मलेस अल्टीमेट रियलिटी को पाना मेडिटेशन के थ्रू, ये नाथपंथीज के साथ था। हाँ जी, तो तीन स्टेटमेंट्स हैं, हमें बताना है कि इन तीन स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तीन स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? पहली दूसरी, पहली तीसरी, दूसरी तीसरी या पहली दूसरी तीसरी। हाँ जी, कमेंट्स नहीं जा रहे? कमेंट्स तो जा रहे हैं, मे भी कोई शायद टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई हो, हो सकता है। हाँ जी, आंसर क्या है इसका? सी। ठीक है, हाँ, दो और तीन लो कास्ट के अमंग पॉपुलर थे और पाथ टू सेल्वेशन जो था वो मेडिटेशन था। पाथ टू सेल्वेशन जो था, मोक्ष का जो मुक्ति प्राप्ति का रास्ता था, वो मेडिटेशन करते हुए अल्टीमेट फॉर्मलेस अल्टीमेट रियलिटी को पाना था। ठीक है जी, डन। आगे चलें, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते। Who among the following was the last Mauryan king? निम्नलिखित में से कौन अंतिम मौर्य राजा था? अशोका, दशरथा, बृहद्रथा या कुनाला? हाँ जी, अंतिम मौर्य राजा, अंतिम मौर्य राजा।
हाँ जी, आंसर क्या है जी? सी, बृहद्रथा। बिल्कुल जी, Brihadratha is the right answer. Brihadratha जो थे वो लास्ट मौर्यन राजा थे, ठीक है, अंतिम मौर्य राजा। Next, which of the following were the literary works by B R Ambedkar? निम्नलिखित में से कौन सी साहित्यिक रचनाएं बी आर अंबेडकर द्वारा की गई थी? Bahishkarit Bharat, Buddha and his Dhamma, India of my dreams, annihilation of caste. हाँ बिल्कुल, हाँ जी, बी आर अंबेडकर द्वारा इनमें से कौन सी जो है लिटरेरी क्रिएशंस की गई थी? Bahishkarit Bharat, Buddha and his Dhamma, India of my dreams या एनहिलेशन ऑफ कास्ट। हाँ जी, एनहिलेशन ऑफ कास्ट। आंसर क्या है? A, one, two and four. A is the right answer, यानी Bahishkarit Bharat, Buddha and his Dhamma and annihilation of caste. ये तो बहुत ज्यादा फेमस है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। तो आपको जैसे वो चेतन भगत के नॉवल बिकते हैं ना, नीचे वो चटाई बिछा के सस्ते में नॉवल जो देते हैं, आप दिल्ली जाओ या चंडीगढ़ सतारह सेक्टर में कहीं भी जहां पे मार्केट्स वगैरह होती हैं, कई लोग सौ डेढ़ सौ रुपए में नॉवल लेके बैठे थे। एनिहिलेशन ऑफ कास्ट भी जो है बहुत जगह आपको आम ही बिकती हुई नजर आ जाएगी ये बुक, ठीक है। Bahishkarit Bharat, Buddha and his Dhamma and annihilation of caste, ये तीनों जो हैं, ये नहीं है इनकी, ये तीनों जो किताबें हैं ये तीनों डॉक्टर बी आर अंबेडकर की लिखी हुई बुक्स है, लिटरेरी वर्क है उनके, ठीक है। आगे चलें, next, which world heritage site comprises of the Alai Darwaza gate? किस विश्व धरोहर स्थल में जो है अलाई दरवाजा गेट शामिल है? हुमायूं's टॉम्ब, महाबोधि टेम्पल, कुतुब मीनार या रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स। हाँ जी, सी कुतुब मीनार, बिल्कुल।
हाँ बिल्कुल जी निशु, चलो आगे चलें। Next, which of the following is known as mini Harappa? Lothal. ठीक है जी, लोथल कहां पर है? लोथल की साइट जो है गुजरात। लोथल से किस चीज का एविडेंस मिला था? डॉकयार्ड का। लोथल से किसका एविडेंस मिला था? डॉकयार्ड, डॉकयार्ड का। ठीक है, डॉकयार्ड का। हाँ, गुजरात के अंदर डॉकयार्ड का एविडेंस मिला था। आगे चलते हैं। Next, consider the following statement regarding Mughal prince Dara Shikoh. Dara Shikoh के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स हैं। पहली कि he is the son of Shahjahan and was killed after losing the war of succession against Aurangzeb. दूसरा, he is described as a liberal Muslim who tried to find commonalities between Hindu and Islamic traditions. तीसरा, he translated into Persian the Bhagavad Gita as well as Upanishads. के दारा शिकोह जो था वो शाहजहां का बेटा था और गद्दी की लड़ाई में सक्सेशन जो है, सक्सेशन की लड़ाई में औरंगजेब से हारा। ठीक है। दूसरा, ये एक लिबरल मुस्लिम थे जिन्होंने हिंदू और इस्लाम के अंदर जो है कॉमनैलिटीज, कल्चरल कॉमनैलिटीज जो है ढूंढने का काम किया। तीसरा, पर्शियन के अंदर इन्होंने भगवत गीता और उपनिषद को जो है ट्रांसलेट किया। आंसर क्या है? D, one two and three. Shahjahan के चार लड़के थे, दारा, मुराद, शुजा और औरंगजेब। ठीक है जी, चार सन थे। दारा जिसका ये क्वेश्चन था, मुराद, शुजा और फोर्थ जो है औरंगजेब। ठीक है, चार लड़के थे शाहजहां के। डन, आगे चले। नेक्स्ट, हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स हैं और बताना कि ये स्टेटमेंट्स इनमें से किस पॉलिटिकल लीडर को एड्रेस हो रही हैं। ठीक है, पहला, president of the servants of the people's society. दूसरा, participated in non cooperation movement and salt satyagraha. ठीक है जी। तीसरा, प्रमोटेड द व्हाइट रेवोल्यूशन। चौथा, signed Tashkent declaration with Pakistan. मेरे ख्याल इसी से क्लियर हो जाना चाहिए। एक ही स्टेटमेंट, फोर्थ स्टेटमेंट ही काफी है, आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा उसी से, फोर्थ स्टेटमेंट से ही। हाँ जी, फोर्थ स्टेटमेंट से ही सारा कुछ जो है वो क्लियर हो जाएगा। लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री की ना डेथ के ऊपर बहुत सारी, बहुत सारे सवाल हैं। अनुज धार की ना एक बुक आती है, अनुज धार की, प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री के ऊपर अनुज धार की बुक, वो पढ़ने लायक किताब है जिसमें काफी सारी इंसाइट इंफॉर्मेशन है related with the death of Lal Bahadur Shastri. ये अनुज धार वही बंदा है जिसने सुभाष चंद्र बोस की डेथ कोर्स की जो फाइल्स की डी क्लासिफिकेशन का मसला है उसको काफी उठाया हुआ है पिछले कई साल से, अनुज धार जो है। हाँ, ताशकंद में डेथ हुई थी, अचानक हुई थी या नहीं हुई थी, जो भी है, काफी कुछ इस बुक के अंदर रिवील किया हुआ है। अरे बहुत पढ़ने लायक किताब है। अनुज धार जो है राइटर का नाम है, किताब का नाम शायद है हु किल्ड प्राइम मिनिस्टर, शायद ऐसा ऐसा करके कुछ है। मेरे भाई पब्लिक इस वजह से नहीं करते क्योंकि पब्लिक करने की वजह से एक बंदा नहीं बहुत सारे बंदे उसकी चपेट में आएंगे। उसमें हर पार्टी का बंदा है और हर बहुत बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, बहुत सारे बंदों की इन्वॉल्वमेंट बाहर आ जाएगी, इस वजह से वो उन फाइलों को डीक्लासीफाई यानी पब्लिक नहीं करते, ठीक है। जबकि वो चुनाव के अंदर उन्होंने वादा भी किया था 2013 के अंदर बंगाल के अंदर जाके कि हम सत्ता में आने के बाद, ठीक है, इनकी जो सुभाष चंद्र बोस की जो फैमिली है उनको फाइल्स के नंबर भी पता है कि कितने नंबर की जो फाइल है जिसके अंदर उनकी डेथ से लेकर जो है इंफॉर्मेशन जो जरूरी है वो वाली फाइल नहीं करते। दो चार बार वो फाइलें रिलीज की हैं जिनसे उनकी डेथ का कोई लिंक नहीं बनता, कुछ नहीं बन रहा, वो जरूर की है रिलीज दो चार फाइलें, बट वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल लेस इंपॉर्टेंट फाइलें जो है वो जरूर रिलीज की है, ठीक है। Next, the great painter Khwaja Abdus Samad flourished at the court of which one of the following? महान चित्रकार ख्वाजा अब्दुल समद निम्नलिखित में से किसके दरबार में विकसित हुए थे? ठीक है जी, फ्लरिश्ड अकबर के दरबार में थे, बाबर, शेरशाह या शाहजहां? हाँ जी, आंसर क्या है? ए, अकबर।
आ, मैंने वहां नहीं देखा सचिन, मैंने वो तो नहीं देखा बीर बाइसेप्स क्या चीज़ है ये तो मुझे नहीं पता, बट मुझे ये पता है कि अनुज धार जो है वो पिछले काफ़ी टाइम से इन दो तीन मसलों के ऊपर जो है काम कर रहा है, ठीक है। अनुज धार काफ़ी रिप्यूटेड नाम है और इनकी फैमिली के बहुत क्लोज है वो, एस सी बोस, सुभाष चंद्र बोस की फैमिली के, ठीक है। चलो मैं ज़रूर देखने की कोशिश करूंगा कि क्या बताया उन्होंने, ठीक है। Next, Kamrup is an ancient name of which region of India? Kamrup Bharat के किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है? बिहार, राजस्थान, कर्नाटका या असम? डन मेरे भाई, डन, जरूर देखूंगा। बिहार, राजस्थान, कर्नाटका, असम, बिल्कुल डी असम, ठीक है, डी असम, ठीक है, Assam is the right answer. आगे चलते हैं। What was the chief objective of the Wahhabi movement? Wahhabi आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? कॉर्डियल रिलेशन बिल्ड करना ब्रिटिशर्स के साथ, फॉर्ज कॉर्डियल रिलेशन, या इस्लाम को प्योरीफाई करना, improve the condition of women, या adopt rational education. Adopt rational education, purify Islam, forge cordial relation with the British, या improve the condition of women. हाँ जी, समाज के अंदर औरतों की हालत को सुधारना। आंसर क्या है जी? बी, प्योरीफाई इस्लाम, इस्लाम को प्योरीफाई करना, ठीक है। बेसिकली ये वेस्टर्न आइडियाज और इन सब चीजों के अगेंस्ट जो है सारा कुछ था, ठीक है। आगे चले, next, Chachnama records the history of which conquest? Chachnama किस विजय का इतिहास जो है दर्ज करता है? कुशान्स का, हुन्स का, अरब्स का या ग्रीक्स का? कुशान्स का, हुन्स का, अरबियों का, अरब्स का या ग्रीक्स का, यूनानियों का, ठीक है, या यूनानियों का, ग्रीक्स यानी यूनानी, हाँ जी, यूनानियों का, अरब का, अरब का, हुन्स का या कुशान्स का।
आंसर क्या है? सी, अरब। ठीक है, अरबों के इतिहास को जो है विजय को, विक्ट्रीज को, अरब की विक्ट्रीज को रिकॉर्ड करता है अरब्स। हाँ जी, अरब्स की। आगे चलें, next, consider the following statement regarding Rani Gaidinliu. Rani Gaidinliu के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो रानी गिदनीलियू थी वो एक नागा स्पिरिचुअल और पॉलिटिकल लीडर थी जिन्होंने ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट रिवॉल्ट किया। दूसरा, she has been called as the daughter of the hills, उन्हें पहाड़ों की बेटी कहा जाता था। या तीसरा, she was associated with the Heraka movement that was based on ancestral Naga religion. Heraka movement के साथ वो जुड़ी हुई थी जो पुराने एंसेस्ट्रल प्राचीन नागा धर्म जो है उसके साथ बेस्ड मूवमेंट थी। सो रानी गिदनीलियो के बारे में हमें ये जो स्टेटमेंट्स हैं ये बतानी है। आंसर क्या है? D, one two and three, one two and three तीनों ही जो हैं वो करेक्ट है। हाँ बिल्कुल तीनों ही करेक्ट है about Rani Gaidinliu. Next, battle of Saraighat was fought between. Saraighat की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? मराठा और अफगान्स के बीच में, मुगल एम्पायर और अहोम किंगडम के बीच में, मराठास और राजपूतों के बीच में, राजपूत के बीच में, या मराठास एंड अहोम किंगडम के बीच में? हाँ जी, सरायघाट की लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? आंसर क्या है जी इसका? B, Mughal empire and Ahom kingdom. ठीक है, B is the right answer, B is the right answer. आगे चले, नेक्स्ट, ब्रिटिश शासन के दौरान पथरू घाट का विद्रोह क्या था? Pathrughat uprising during the British was एक वर्किंग क्लास की मूवमेंट थी, ट्राइबल का रिवॉल्ट था, पीजेंट अपराइजिंग थी या कास्ट बेस्ड मूवमेंट थी? हाँ जी, पथरू घाट का मूवमेंट, पथरू घाट की अपराइजिंग। आंसर क्या है? C, peasant uprise, peasant, peasant. देखो, जब भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हम विद्रोह की बात करते हैं, जब भी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हम विद्रोह की बात करते हैं तो हम तीन चार तरीके के विद्रोह के अंदर इन्हें बांट लेते हैं। ठीक है जी, एक तो सिपाहियों का विद्रोह था, सिपाही म्यूटनी, जितने भी सिपाहियों ने विद्रोह किया, ठीक है जी। उसके बाद ट्राइबल्स का था, ठीक है, ट्राइबल्स के बाद पीजेंट थे, किसान और मजदूर पीजेंट्स थे। फिर उसके बाद रिलीजियस रिवॉल्ट थे। ठीक है, ये तीन चार तरीके के ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो है विद्रोह हुए हैं। सिपाही म्यूटनी के अंदर अठारह सौ सत्तावन का बहुत फेमस है, वेल्लोर की म्यूटनी है, व्हाइट म्यूटनी है। ट्राइबल्स के अंदर संथाल, ठीक है जी, और भी कई सारे संथाल रिवॉल्ट है। पीजेंट के अंदर इंडिगो रिवॉल्ट, चंपारण सत्याग्रह है। ऐसे रिलीजियस मूवमेंट्स के अंदर भी कई विद्रोह इनके अगेंस्ट है। ठीक है जी, सो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट कई टाइप के जो है विद्रोह हुए हैं। इनको अगर ऐसे बांट लिया जाए तो ये आसानी से पढ़े जा सकते हैं। ठीक है, आगे चलें। Next, during the colonial period in India what was the purpose of the Whitley Commission? Bharat में औपनिवेशिक काल के दौरान विटली आयोग का उद्देश्य क्या था? ये तो हमने कर लिया, लेबर एंड मेक रिकमेंडेशन, ये क्वेश्चन हो गया था हमारा ये। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। Operation Search Light is related to, Operation Search Light किससे संबंधित है? Second World War, First Kashmir War, Bangladesh Liberation War या सिनो इंडियन वॉर? हाँ जी, Operation Search Light, Operation Search Light जो है वो किस चीज के साथ संबंधित है? हाँ जी, आंसर क्या है? सी, बांग्लादेश लिबरेशन वॉर के साथ। आगे चले, हाँ बिल्कुल जी साहिल चौधरी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who among the following is known as the father of wheat revolution in India? ठीक है, निम्नलिखित में से किसे भारत में गेहूं क्रांति के पिता के रूप में जाना जाता है? गेहूं क्रांति के Norman Borlaug, Lal Bahadur Shastri, M S Swaminathan, Dilbag Singh Athwal. कुछ क्वेश्चंस ना, दो चार क्वेश्चंस पुराने हैं, दो चार, तो निशु को कुछ क्वेश्चंस याद है। यही फायदा होता है रिवीजन का, यही फायदा होता है रिवीजन का। ठीक है, यही रिवीजन है बस, यही ऐसे ही आपको रिवीजन के अंदर जो है चीजें याद रहना शुरू होती हैं। ठीक है, इसी इसी वजह से मैं बोलता हूं आपको बार बार के एग्जाम क्लियर करने के लिए सबसे ज्यादा क्या जरूरी है? रिवीजन।
आंसर क्या है? डी, दिलबाग सिंह अटवाल। देखो फादर ऑफ वीट रेवोल्यूशन है। एक बात, हाँ एक बात याद रखना, वीट रेवोल्यूशन है। वीट रेवोल्यूशन की जब हम बात करेंगे, हम अकेले वीट की बात कर रहे हैं। यहां पर एम एस स्वामीनाथन क्यों नहीं था? क्योंकि अगर मैं कहता कि father of green revolution, green के अंदर फिर वीट भी है, मेज भी है, पैडी भी है, तब तब एम एस स्वामीनाथन था। अगर मैं अकेले वीट के बारे में बात करूंगा तो दिलबाग सिंह अटवाल, इनको कई जो है हाई वैरायटी सीड्स वगैरह कई चीजों के लिए इनका कंट्रीब्यूशन जो है वीट प्रोडक्शन के अंदर बहुत ऊपर माना जाता है। So father of wheat revolution इस वजह से इन्हें कहा जाता है, ठीक है। अगर मैं ओवरऑल ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करूं तो एम एस स्वामीनाथन है। आगे चलते हैं, next, which of the following regions were integrated by referendum in India? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत में जन जनमत संग्रह द्वारा एकीकृत किया गया था? हैदराबाद, जूनागढ़, सिक्किम या नागालैंड? ठीक है जी, ये जब इंडिया के अंदर 1947 के बाद की बात है, ये जब, ठीक है, ब्रिटिशर्स यहां पर जब सारा कुछ हो गया, ठीक है, उसके बाद कौन कौन सा ऐसी जगहें हैं जिनको रेफरेंडम के थ्रू जो है जनमत संग्रह द्वारा एकीकृत किया गया था। आंसर क्या है? ए, दो और तीन, जूनागढ़ और सिक्किम। हाँ बिल्कुल साहिल चौधरी मेरे भाई, Junagadh and Sikkim, second and third. ठीक है, आगे चले। Next, arrange the following historical events in the chronological order. निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें। ठीक है, क्रोनोलॉजिकल इवेंट क्रोनोलॉजिकल क्रम में व्यवस्थित करना है। पोर्टुगीज ने जब गोवा कैप्चर किया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने सूरत में पहली फैक्ट्री स्टैब्लिश की, बैटल ऑफ बिदारा या बिदारा हुआ, और फर्रुखसियार ने फरमान इशू किया अंग्रेजों को कि आप अब बंगाल के अंदर बिना कर के व्यापार कर सकते हो, जिससे उनके पैर लगे यहां पर। हाँ जी, आंसर क्या है? सी, एक, दो, चार और तीन। पोर्टुगीज ने गोवा कैप्चर किया, ठीक है जी, उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी ने पहली फैक्ट्री स्टैब्लिश की 1613 में सूरत के अंदर, बैटल ऑफ बिदारा और फर्रुखसियार ने जो है फरमान इशू किया। ठीक है जी, सो आंसर क्या है? सी।
पोर्टुगीज ने गोवा कब कैप्चर किया था? 1510 के अंदर। So C is the right answer. आगे चलें next, who among the following governor general followed the policy of non interference with native states? निम्नलिखित गवर्नर जनरल में से किसने मूल राज्यों के साथ हस्तक्षेप ना करने की नीति का पालन किया? निम्नलिखित गवर्नर जनरल में से किसने मूल राज्यों के साथ हस्तक्षेप ना करने की नीति का पालन किया? Non interference. John Shore, Lord Cornwallis, Warren Hastings या विलियम बेंटिक? हाँ जी, आंसर क्या है? ए, जॉन शोर। बहुत थोड़े टाइम ये रहा था, जॉन शोर बहुत थोड़े टाइम रहा था, ठीक है जी। कॉर्नवालिस पुलिस रिफॉर्म्स के लिए फेमस है और उसके अलावा सिविल सर्विसेज के लिए, ठीक है जी। वॉरेन हेस्टिंग्स, विलियम बेंटिक जो है सती प्रथा, एजुकेशन। जॉन शोर बहुत थोड़े टाइम रहा था, ये लैंड रेवेन्यू पॉलिसी के साथ जुड़ा रहा था, ठीक है जी। आगे चलें next, which of the following pair is not correctly match? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? Lord Wellesley Fort William College, William Bentinck coal rebellion, Dalhousie Wood's dispatch या मेटकाल्फ जो है वेलोर म्यूटनी। हाँ जी, इनमें से कौन सा गवर्नर जनरल या वाइसरॉय जो है वो इन सामने जो दिया हुआ है उसके साथ नहीं सही तरीके से मैच कर रहा, पेयर नहीं कर रहा, इनके द्वारा किए गए काम है, इन चीजों के साथ जुड़े रहे हैं। नहीं निशु, आंसर डी है, मेटकल्फ वेलोर म्यूटनी, ठीक है। वेलोर म्यूटनी के साथ जॉर्ज वेल जुड़े हुए थे, ठीक है जी। वेलोर म्यूटनी जो कब हुई थी? 1806 के अंदर वेलोर म्यूटनी। वुड्स डिस्पैच जो है डलहौजी के टाइम पीरियड में यहां पर आया था, जो एक एजुकेशन commission था जिसके सिर पे बाद में इंडिया के अंदर यूनिवर्सिटीज पहली तीन खोली गई, Bombay, Calcutta, Madras. William Bentinck coal rebellion के साथ और Lord Wellesley Fort William College के साथ ये सब जुड़े रहे थे, ठीक है जी। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है जी। The General Services Establishment Act was one of the main causes for the uprising of 1857।
जनरल सर्विसेज एस्टेब्लिशमेंट अठारह के विद्रोह का मुख्य कारणों में से एक था। अब ये जनरल सर्विस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट क्या है उसके बारे में हमें बताना है। क्या इस एक्ट के तहत एवरी इंडियन, जितने भी भारतीय सिपाही थे उनको ओवरसीज, बाहर दूर दूर काम करने जाना पड़ता था? दूसरा, सैलरी कट होती थी सिपाहीज के लिए और टैक्स जो है इंक्रीज कर, कर दिए गए थे इंडियन पीजेंट्स के ऊपर, ठीक है। या स्पेशल स्टेटस था यूरोपियन रिक्रूट्स को और इंडियन सिपाहीज की पोजीशन को, सिपाहियों को डाउनग्रेड किया गया था। या फोर्थ, चौथा, कि हर एक सोल्जर्स के लिए हर पीजेंट फैमिली के अंदर से आर्मी के अंदर जाना मैंडेटरी कर दिया गया था, मैंडेटरी, अनिवार्य। तो जनरल सर्विस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत इनमें से कौन सी चीज जो है वो लागू होती थी? आंसर क्या है? ए, एवरी इंडियन सोल्जर्स को ओवरसीज जाना पड़ता था फॉर डिप्लॉयमेंट इफ रिक्वायर्ड, अगर जरूरत पड़ेगी तो वो मना नहीं कर सकते थे। अब ये बहुत दूर दूर लगाकर रखते थे उन्हें, जो नॉर्थ वेस्ट वाला एरिया है बिल्कुल, ठीक है जी, आज जो बलूचिस्तान का और वो वाला एरिया है, ठीक है, उसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के अंदर और भी बहुत दूर दूर जगह डिप्लॉय करते थे उन्हें, ठीक है जी। तो दोस्तों ये था आपका आज का लेक्चर, ठीक है जी, जिसके अंदर हमने हिस्ट्री के क्वेश्चन देखे बहुत सारे, और मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। ऐसे ही और क्वेश्चंस लेकर मैं दोबारा मिलूंगा आपको, ठीक है जी। सबका बहुत बहुत धन्यवाद, जितने भी मेरे भाई देख रहे थे, जितने भी दोस्त, निशु, सचिन शर्मा, कृतिश चौधरी, रीना, सुमन सोनी, ठीक है जी, साहिल चौधरी, जितने भी दोस्त साथ जुड़े हुए थे, सबका धन्यवाद, शुक्रिया, ठीक है जी। चलो दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर, ठीक है जी, नेक्स्ट वीक कुछ और अच्छे क्वेश्चंस लेके। थैंक यू जी, थैंक यू।